सो गाइस, आज की वीडियो में सिर्फ दो पॉइंट पे बात करने वाला हूँ। पहला क्या कि आपको पता होगा कि Facebook पे जो वीडियोस वायरल होती है वो Facebook जब recommend karta hai आपकी वीडियो को तभी वो वायरल हो सकता है। उसके अलावा आप कहीं भी शेयर कर लो वीडियो को, चाहे ग्रुप में कर लो, चाहे इवेंट्स में कर लो, चाहे व्हाट्सएप पे, चाहे इधर उधर कहीं भी शेयर कर लो, आपका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। और बहुत सारे लोगों ने ऐसा ट्राई भी किया होगा जो मेरी बात से एग्री करेंगे। Facebook की जो वीडियोज़ होती है वो एक ही तरीके से वायरल होती है जब Facebook उसे recommend karta hai दूसरों को, यानी Facebook रिकमेंडेशन में आने के बाद ही वो वायरल होती है। तो वो जो दो पॉइंट्स आएंगे वो Facebook रिकमेंडेशन से रिलेटेड है गाइस। पहला कि Facebook वीडियो को recommend kab karta hai, और दूसरा जब आपकी वीडियोस पर रीच कम हो जाती है, जब व्यूज़ डाउन हो जाते हैं, बहुत सारे डिक्रीज हो जाते हैं, व्यूज़ बिल्कुल व्यूज़ आने बंद हो जाते हैं, तो वो क्यों होता है, ये दोनों रीज़न के बारे में बात करूंगा। और इसके अलावा कल मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि Facebook पे अगर कोई आप एक ही कंटेंट को बार बार अपलोड करते हैं तो आपके पेज पे डुप्लीकेट कंटेंट का इशू आ सकता है। बहुत सारे लोगों को कमेंट आया कि भाई आप फेक वीडियो बनाते हो, तो यार मैं बताना चाहूँगा, मैं जितनी वीडियोस बनाता हूँ उसे पहले सर्च करता हूँ, बहुत अच्छे तरीके से सर्च करता हूँ, उसके बाद ही मैं कोई कंटेंट अपलोड करता हूँ अपने चैनल पे। तो इसका भी आज मैं प्रूफ दिखाने वाला हूँ गाइस, जो मैंने आपको बताया था कि एक ही कंटेंट को आप अलग अलग multiple pages पे अपलोड नहीं कर सकते, उससे आपके पेज पे इशू आ सकता है। तो ये Facebook की गाइडलाइन में लिखा हुआ है, आपको बाकायदा यहाँ पे स्क्रीनशॉट दिखा दूंगा। सो गाइस स्टार्ट करते हैं वीडियो, और सबसे पहले बात करूंगा कि Facebook वीडियो जो है वो रिकमेंडेशन में कब आती है। सिंपल और बेसिक, मैं हमेशा से बताता आ रहा हूँ कि आप अगर ओरिजिनल कंटेंट बनाते हो, जेन्युइन कंटेंट बनाते हो, सर्चेबल कंटेंट बनाते हो, तो उसमें आपकी वीडियो जो है Facebook के रिकमेंडेशन में आती है। मैं ये क्यों कह रहा हूँ गाइस कि ओरिजिनल वीडियो ही रिकमेंडेशन में आती है, डुप्लीकेट वीडियो रिकमेंडेशन में नहीं आती, क्योंकि ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये Facebook कह रहा है। मैं आपको एक स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ, आप पढ़ लीजिए यहाँ पे गाइस, पॉज करके वीडियो को पढ़ सकते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। अगर आप ओरिजिनल कंटेंट बनाते हैं तो Facebook उसे हाई प्रायोरिटी देता है कि वीडियो का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो लोगों तक पहुंचाएगा, डिस्ट्रीब्यूट करेगा आपकी वीडियोस को। ये Facebook खुद कह रहा है, मेटा की पॉलिसी में ये चीज़ लिखा हुआ है। तो यहाँ से एक चीज़ क्लियर होगी कि जो मैंने बताया था कि ओरिजिनल कंटेंट ही आप अपलोड करो, उसी से आपको फ़ायदा होगा, किसी और का कंटेंट आप अपलोड करोगे उससे आपको नुकसान ही नुकसान है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ओरिजिनल कंटेंट ही यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा आपको, ठीक है, अगर आप आगे बढ़ना चाहते हैं, अगर आप अपने Facebook page को रिकमेंडेशन में लाना चाहते हैं तो। अब इसका एग्जाम्पल भी देख लेते हैं गाइस, ओरिजिनल कंटेंट में Facebook क्या क्या इंक्लूड कर रहा है। जैसे कि गाइस न्यू एपिसोड्स हो गए, क्लिप्स हो गए, ट्रेलर्स हो गए। अगर आप इस इन टाइप की चीज़ों पे कंटेंट पे काम करते हैं, जैसे कि आप कोई पिक्चर प्रोड्यूस करते हैं या कोई, जैसे कि मैं एक वीडियो बनाता हूँ, तो मेरा जो वीडियो है वो रिकमेंडेशन में जाने के चांसेस हैं, जो कि यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है। क्लिप्स, वीडियोज़ या एपिसोड वगैरह जो भी आप बनाते हैं कंटेंट, अगर आपका ओरिजिनल है तो आपकी वीडियोस को Facebook recommend करेगा। उसके बाद है गाइस ब्लॉग, जो भी क्रिएटर ब्लॉग बनाते हैं तो वो भी अगर ओरिजिनल है, मेन चीज़ है गाइस यहाँ पे ओरिजिनलिटी की। अगर आपका कंटेंट ओरिजिनल है, चाहे ब्लॉग हो, चाहे आपकी वीडियो हो, चाहे कोई सा भी कंटेंट आप पब्लिश करते हैं, लेकिन वो ओरिजिनल होना चाहिए। उसके बाद न्यूज़ है, उसके बाद बहुत सारी चीज़ें पब्लिशर के थ्रू अगर कोई कंटेंट पब्लिश होता है तो वो सारी चीज़ें हैं। Facebook में अगर एक बार वीडियो रिकमेंडेशन में आ गई और डिस्ट्रीब्यूशन उसका चलने लगा तो वो वायरल होने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता। ये Facebook का रिकॉर्ड है गाइस, Facebook पे जब भी वीडियो वायरल होती है तो वो मिलियंस में व्यूज़ जाते हैं। तो सिंपल सा और बेसिक ट्रिक सिर्फ यही है इसका कि आपको ओरिजिनल कंटेंट अपलोड करते रहना है आपके Facebook page पे, और जिस दिन आपका वीडियो रिकमेंडेशन में आया उस दिन वो वायरल हो जाएगा। बाकी इसके अलावा गाइस और कोई तरीका नहीं है जिससे आप अपनी वीडियो को वायरल करा सकते हैं। चाहे आप एड्स चलवा लीजिए, बूस्ट कर लीजिए अपने पोस्ट को, चाहे आप ग्रुप में शेयर कर लो, चाहे आप व्हाट्सएप पे शेयर कर लो, चाहे Facebook पे शेयर कर लो, कहीं भी शेयर कर लो आप, आपका वीडियो वायरल नहीं होगा जब तक वो रिकमेंडेशन में नहीं आएगा। और रिकमेंडेशन में आने का एक ही तरीका है, पहला सर्चेबल टॉपिक्स होना चाहिए आपका, जिस भी जिस भी चीज़ पे आप कंटेंट क्रिएट करते हो वो सर्च में आना चाहिए। अब बात करते हैं गाइस कि Facebook पेज जो रिकमेंडेशन है वो डिक्रीज क्यों कर देता है किसी वीडियो का, यानी किसी वीडियो पे अगर व्यूज़ कम आने लग जाते हैं तो वो क्यों आते हैं। तो लोग बोलते हैं ना कि भाई मेरी वीडियोस पे पहले इतने व्यूज़ आते थे, अब इतने कम आने लगे हैं, क्यों होता है ऐसा। तो इसका जो मेन रीज़न बताया है Facebook ने वो ये बताया कि अगर आपके पेज पे कोई भी पॉलिसी इशू है, जैसे कि किसी भी गाइडलाइन के अगेंस्ट आपने वर्क किया या लिमिटेड ऑल्टरनेटिव कंटेंट का इशू है आपके पेज पे, तो उससे जो Facebook पेज का जो रीच है वो डिक्रीज कर देता है Facebook. और ये Facebook पे लिखा हुआ है, स्क्रीनशॉट यहाँ पे शो कर देता हूँ मैं, आप पढ़ लेना। इसमें साफ साफ ये भी लिखा हुआ है कि अगर आपके पेज पे लिमिटेड ऑल्टरनेटिव कंटेंट का इशू आया तो इससे क्या होगा, आपके पेज का रीच जो है वो तो डिक्रीज होगा ही, साथ में आपका जो मोनेटाइजेशन का एक्सेस है वो भी रिमूव कर दिया जाएगा या लिमिटेड कर दिया जाएगा। लिमिटेड इन द सेंस कि बहुत कम आरपीएम बनेगा, बहुत कम पैसा बनेगा, एक्सेस नहीं कर पाएंगे ज़्यादा आप उसे। तो ये जितनी भी चीज़ें मैंने बताई है सारे सबका मैं स्क्रीनशॉट आपको शो कर रहा हूँ ताकि आपको ये ना लगे कि मैं कहीं से भी कुछ भी उठा के बोल रहा हूँ। सारी चीज़ मैं आपको प्रूफ के साथ दिखा रहा हूँ गाइस। और मैं जितनी वीडियोस हैं सब में मैंने स्क्रीनशॉट शेयर किया है, लगभग जितनी भी मैंने नॉलेज दी है, जितनी भी चीज़ें मैंने आपको बताई है उसका बाकायदा मैं स्क्रीनशॉट प्रोवाइड कराता हूँ आपको। अब बात करते हैं गाइस अपने लास्ट पॉइंट की, जो मैंने आपको बताया था कि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि भाई एक ही कंटेंट को बार multiple pages पे अपलोड करके लोग पैसा कमा रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने बताया था कि multiple pages पे आप अपलोड नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते, यहाँ पे स्क्रीनशॉट शो कर रहा हूँ। कोई भी पेज या कोई भी प्रोफाइल पे अगर कोई कंटेंट है पहले से ही Facebook पर, तो उसे आप दोबारा किसी पेज पे या प्रोफाइल पे अपलोड नहीं कर सकते Facebook पर। ये Facebook खुद कह रहा है। अगर किया तो वो डुप्लीकेट कंटेंट हो जाएगा, यानी डुप्लीकेट कंटेंट का इशू आपके पेज पे, रीयूज कंटेंट का इशू आ सकता है आपके Facebook पेज पे। और रीयूज कंटेंट पॉलिसी का इशू आया तो आपको मोनेटाइजेशन भी रेस्ट्रिक्टेड हो जाएगा। फ्लैग बिहेवियर इन सब चीज़ों का इशू आता है तो इससे मोनेटाइजेशन रेस्ट्रिक्टेड हो जाता है। और फिर मुझे लोग मैसेज करते हैं Instagram पे, भाई मेरा, मैं इसका अपलोड करता था वीडियो, भाई मैं इधर से अपलोड करता था वीडियो, इधर से कंटेंट लेता था, उसके बाद मेरे पास पेज पे ऐसा इशू आ गया। सिंपल सा बस यही एक ट्रिक है गाइस जो Facebook खुद कह रहा है। अगर आप Facebook के हिसाब से काम करोगे, कंपनी के हिसाब से काम करोगे तो आपको कभी कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर कंपनी के अगेंस्ट काम करोगे तो हंड्रेड परसेंट आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी। सो I hope guys कि मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना गाइस। तो कोई भी डाउट हो तो गाइस मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं आप, हो सकता है रिप्लाई ना दूँ, लेकिन अगर इंपॉर्टेंट लगा टॉपिक तो वीडियो जरूर बना दूंगा इसके ऊपर। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में।